Welcome to ITI mechanical guru. Friends, आज हम बात करने वाले हैं लेथ मशीन पर जो लेथ कटिंग टूल होता है उसके एंगल के मुख्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, लेथ मशीन के left hand side cutting tool द्वारा खालिस्तान से खालिस्तान सिरे की तरफ को कटिंग की जाती है, यानी तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हेड स्टॉक से टेल स्टॉक के सिरे की तरफ जब कटिंग की जाती है तो वह left hand side cutting tool द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइट हैंड कटिंग टूल द्वारा खालिस्तान से खालिस्तान की ओर कटिंग की जाती है। ऑप्शन है हेड स्टॉक, टेल स्टॉक, टेल स्टॉक से हेड स्टॉक, उपरोक्त दोनों ए और बी और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा टेल स्टॉक से हेड स्टॉक की ओर जब कटिंग की जाती है तो वह राइट हैंड कटिंग टूल द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रिल एक खालिस्तान कटिंग टूल है। ऑप्शन है single point, four pointed, end cutting tool और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एंड कटिंग टूल। ड्रिल एक एंड कटिंग टूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टूल बिट क्रॉस सेक्शन में बनी होती है। ऑप्शन है आयताकार, वर्गाकार, गोलाकार और उपरोक्त ए और बी, यानी आयताकार और वर्गाकार। तो जो टूल बिट होती है वह आयताकार और वर्गाकार दोनों ही क्रॉस सेक्शन में बनी होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयताकार और वर्गाकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसर्टेड बिट का मुख्य उद्देश्य, मुख्य दोष खालिस्तान होता है। यह छोटी होती है, यह महंगी होती है, यह टूल होल्डर में अच्छी मजबूत फिट नहीं होती है और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यह टूल टूल होल्डर में अच्छी मजबूत फिट नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेज्ड टूल की शैंक धातु की बनी होती है। ऑप्शन है tungsten, high speed steel, high carbon steel और माइल्ड स्टील। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइल्ड स्टील। माइल्ड स्टील की जो है वह बनी होती है, ब्रेज्ड जो टूल होता है उसकी जो शैंक होती है वह माइल्ड स्टील पर बनी होती है, क्योंकि माइल्ड स्टील की जो शैंक होती है उस पर हम जो टूल हम ब्रिज करते हैं उसको हम माइल्ड स्टील के शैंक पर ब्रिज कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल में साइड कटिंग एज कोण खालिस्तान डिग्री तक रखा जाता है। ऑप्शन है 25 से 40, 40 से 60, 15 से 22 और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 25 से 40 डिग्री तक लेथ कटिंग टूल में साइड कटिंग एज का कोण रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, lathe cutting tool nose, lathe cutting tool का नोज कोण खालिस्तान डिग्री रखा जाता है। ऑप्शन है 70 डिग्री, 80 डिग्री, नब्बे, नाइन्टी डिग्री और उपरोक्त में उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 90 डिग्री। लेथ जो कटिंग टूल का नोज कोण होता है वो 90 डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल में कटिंग एज कोण खालिस्तान डिग्री रखा जाता है। 10 डिग्री, 15 डिग्री, 20 डिग्री और 30 डिग्री। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 30 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल में पॉजिटिव रेक कोण खालिस्तान डिग्री रखा जाता है। 3 से 40 डिग्री, 25 से 40 डिग्री, 30 से 45 डिग्री और चालीस से पचास डिग्री। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन से चालीस डिग्री, जो पॉजिटिव रेक एंगल होता है उसको रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉजिटिव रेक कोण हार्ड धातुओं की कटिंग के लिए खाली स्थान रखा जाता है। ऑप्शन है अधिक, कम, उपरोक्त दोनों और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कम। पॉजिटिव रेक कोण जब हार्ड धातुओं की कटिंग की जाती है तो इसके लिए कम रखा जाता है और सॉफ्ट धातुओं के लिए अधिक रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल में जीरो रेक कोण धातु के लिए रखा जाता है। उस ऑप्शन है पीतल, माइल्ड स्टील, कास्ट आयरन और कार्बन स्टील। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पीतल। लेथ कटिंग टूल में जीरो रेक कोण होता है वह पीतल धातु के लिए रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल में नेगेटिव रेक कोण होने से यह लाभ है। ऑप्शन है टूल का पॉइंट मज, कोण मजबूत होता है, झटकों में उपयोगी है, भारी कट लगाए जा सकते हैं और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइड रेक कोण का क्या लाभ होता है? ऑप्शन है टूल अधिक देर तक कटिंग करता है, चिप्स कट कर तुरंत नीचे गिर जाते हैं, कटिंग एज मजबूत रहता है और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चिप्स कट कर तुरंत नीचे गिर जाते हैं, साइड कटिंग कोण जब उसमें होता है कटिंग टूल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल में साइड रेक कोण खालिस्तान डिग्री सेल्सियस तक रखा जाता है। <clears throat> यहाँ पर जो है वो डिग्री सेल्सियस नहीं है, डिग्री है। ऑप्शन है जीरो से बीस डिग्री, तीन से चालीस डिग्री, आठ से तीस डिग्री और पच्चीस से पैंतीस डिग्री। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो से बीस डिग्री तक रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल में फ्रंट क्लियरेंस कोण खालिस्तान डिग्री रखा जाता है। ऑप्शन है आठ से बीस, दस से पंद्रह डिग्री, छः से दस डिग्री और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा छः से दस डिग्री रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइड क्लियरेंस कोण अधिक होने से क्या होता है? ऑप्शन है टूल की मजबूती बढ़ती है, टूल की मजबूती घटती है, जॉब के साथ रगड़ अधिक लगती है और उपरोक्त सभी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टूल की जो मजबूती है वह घटती है। साइड क्लियरेंस कोण जब अधिक होता है तो टूल की मजबूती घट जाती है क्योंकि नोज पतली होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थोगोनल कटिंग में खालिस्तान कट की गहराई अधिक होती है, फिनिशिंग अच्छी आती है, चैटरिंग कम होती है, उपरोक्त बी व सी दोनों। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त बी व सी दोनों, अर्थात फिनिशिंग अच्छी आती है और चैटरिंग कम होती है ऑर्थोगोनल कटिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑब्लिक कटिंग में तीन बल एक साथ कार्य करते हैं, इसलिए यह खाली स्थान के लिए उपयुक्त है। ऑप्शन है rough cut turning, finish turning, उपरोक्त दोनों और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रफ टर्निंग। ऑब्लिक कटिंग में तीन बल जब एक साथ कार्य करते हैं तो यह रफ टर्निंग के लिए उपयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑब्लिक कटिंग के दोष हैं। ऑप्शन है टूल मटेरियल अधिक खर्च होता है, एंगुलर शोल्डर बनते हैं, उपरोक्त ए बाद बी दोनों और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त ए व बी दोनों, यानी टूल मटेरियल अधिक खर्च होता है और एंगुलर शोल्डर बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाई कार्बन स्टील के बने cutting tool खालिस्तान डिग्री तक तापमान तक अपनी हार्डनेस बनाए रखते हैं। ऑप्शन है 300 डिग्री सेल्सियस, 600 डिग्री सेल्सियस, 250 डिग्री सेल्सियस और 150 डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 250 डिग्री सेल्सियस तक जो है हाई कार्बन स्टील के टूल अपनी हार्डनेस बनाए रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाई कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा खाली स्थान से खाली स्थान होती है। ऑप्शन है 0.25 से 0.3 परसेंट, जीरो पॉइंट सेवन से zero point eight percent, two point से टू, टू पॉइंट फाइव परसेंट और जीरो पॉइंट नाइन से एक दशमलव पाँच परसेंट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो पॉइंट नाइन से जी वन पॉइंट फाइव परसेंट तक जो हाई कार्बन स्टील में हो कार्बन की मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाई कार्बन स्टील के हाई कार्बन स्टील के टूल खालिस्तान धातुओं की कम स्पीड पर कटिंग के लिए उपयुक्त होते हैं। ऑप्शन है कठोर, नरम, ऊष्मा उच्चारित और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नरम। नरम धातुओं की कम स्पीड पर कटिंग के लिए हाई कार्बन स्टील के टूल जो हैं वह उपयुक्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाई स्पीड स्टील का कंपोजिशन खालिस्तान है। आपको बताना है हाई स्पीड स्टील में कौन कौन सी धातुएँ मिली होती हैं, कितने कितने परसेंट। ऑप्शन है टंगस्टन चौदह परसेंट, क्रोमियम चार परसेंट, वेनेडियम पाँच परसेंट। टंगस्टन चौदह से बाईस परसेंट, क्रोमियम चार परसेंट, वेनेडियम एक परसेंट और कोबाल्ट जीरो से जीरो दशमलव छः परसेंट। नेक्स्ट ऑप्शन है टंगस्टन अठारह परसेंट, क्रोमियम छः परसेंट, वेनेडियम तीन परसेंट, कोबाल्ट एक परसेंट। नेक्स्ट ऑप्शन है टंगस्टन पच्चीस परसेंट, क्रोमियम चार परसेंट, वेनेडियम दो परसेंट और कोबाल्ट एक परसेंट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टंगस्टन चौदह से बाईस परसेंट, क्रोमियम चार परसेंट, वेनेडियम एक परसेंट और cobalt zero point six percent. Next question है हाई स्पीड स्टील के cutting tool खालिस्तान तापमान तक अपनी हार्डनेस बनाए रखते हैं। ऑप्शन है 900 डिग्री सेल्सियस, 700 डिग्री सेल्सियस, 600 डिग्री सेल्सियस और 400 डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 600 डिग्री सेल्सियस तक जो हाई स्पीड के cutting tool होते हैं, आपने वर्कशॉप में देखा होगा जब लेथ मशीन पर कार्य करते हैं तो वह 600 डिग्री सेल्सियस तापमान तक अपनी हार्डनेस बनाए रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाई स्पीड स्टील के टूल में यह मुख्य विशेषता है। ऑप्शन है अपनी टेम्पर बनाए रखता है, गर्म होने पर हवा में ही हार्ड हो जाता है, कूलेंट की आवश्यकता नहीं होती है, सस्ते होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गर्म होने पर हवा में ही हार्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमेंटेड कार्बाइड टिप्स के टूल्स हाई स्पीड स्टील की अपेक्षा खालिस्तान गुणा गति पर प्रयोग किए जा सकते हैं। ऑप्शन है दो गुणा, तीन गुणा, चार गुणा और पाँच गुणा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चार गुना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमेंटेड कार्बाइड टिप्स मुख्यतः टंगस्टन कार्बाइड, टाइटेनियम, कोबाल्ट और टेंटालम आदि धातुओं को खालिस्तान डिग्री पर शुद्ध कार्बन के साथ मिलाकर अलग अलग आकार की बनाई जाती हैं। ऑप्शन है एक हज़ार डिग्री सेल्सियस, बारह सौ डिग्री सेल्सियस, तेरह सौ डिग्री सेल्सियस और पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमेंटेड कार्बाइड टिप्स खालिस्तान डिग्री पर तापमान पर सुरक्षित कार्य करती है। ऑप्शन है सौ डिग्री, चौदह सौ डिग्री, एक हज़ार डिग्री और आठ सौ डिग्री। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा एक हज़ार डिग्री तक सीमेंट कार्बाइड की जो टिप्स होती हैं वह कार्य कर सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमेंटेड कार्बाइड टिप्स की मुख्य विशेषता है। ऑप्शन है कूलेंट के बिना भी प्रयोग कर सकते हैं, हार्ड व टेम्पर की जा सकती हैं, फोर्ज की जा सकती हैं और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कूलेंट के बिना भी प्रयोग कर सकते हैं। जब भी हम सीमेंटेड कार्बाइड टिप्स का प्रयोग करते हैं तो हमें कूलेंट की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमेंटेड कार्बाइड टिप्स का मुख्य दोष है। ऑप्शन है उच्च गति पर कार्य नहीं करती हैं, कूलेंट आवश्यक होता है, ज़्यादा कसने पर क्रैक आ सकते हैं, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ज़्यादा कसने पर क्रैक आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीलाइट एक अलौह मिश्रित धातु है, इसका मिश्रण खालिस्तान है। Tungsten, vanadium, molybdenum, chromium nickel tungsten, cobalt chromium tungsten और टंगस्टन सोल्डर और क्रोमियम। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्रोमियम निकल और टंगस्टन स्टीलाइट की मिश्र धातु होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरामिक्स खालिस्तान से बनाया जाता है। ऑप्शन है iron oxide, aluminium oxide, carbide और उपरोक्त कोई नहीं। सिरामिक्स आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो वर्कशॉप में जब आप कटिंग करेंगे तब देख लेंगे। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एल्यूमिनियम ऑक्साइड से सिरामिक्स के टूल बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीलाइट के cutting tool high speed steel की अपेक्षा खालिस्तान गुणा गति पर कर सकते हैं। ऑप्शन है दो से तीन, एक से दो, तीन से चार और उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दो से तीन। स्टीलाइट के जो cutting tool होते हैं वह हाई स्पीड स्टील की अपेक्षा दो से तीन गुना गति पर कार्य कर सकते हैं, यानी अधिक अपन स्पीड से कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीलाइट के cutting tool का मुख्य दोष है। ऑप्शन है फोर्ज नहीं किया जा सकता है, झटके सहन नहीं करता है, सीमेंटेड कार्बाइड की अपेक्षा कम तापमान पर कार्य करना और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरामिक्स के टूल खालिस्तान डिग्री सेल्सियस तापमान पर भी कार्य करते हैं। ऑप्शन है 820 डिग्री सेल्सियस, 900 डिग्री सेल्सियस, 1000 डिग्री सेल्सियस और 1200 डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा 1200 डिग्री सेल्सियस तापमान पर भी सिरामिक्स के टूल कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायमंड टूल खालिस्तान डिग्री तापमान तक कार्य करते हैं। ऑप्शन है 1650 डिग्री सेल्सियस, 1500 डिग्री सेल्सियस, 1200 डिग्री सेल्सियस और 1000 डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1650 डिग्री सेल्सियस तक डायमंड के जो टूल होते हैं वह कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरामिक्स टूल मटेरियल खालिस्तान वर्ग में आता है। ऑप्शन है लोह, अलोह, नॉन मेटलिक और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नॉन मेटलिक। सिरामिक्स के जो टूल होते हैं वह नॉन मेटलिक वर्ग में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीलाइट टूल मटेरियल खालिस्तान वर्ग में आता है। ऑप्शन है ferrous, non ferrous, non metallic और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नॉन फेरस। स्टीलाइट टूल जो मटेरियल होते हैं वह नॉन फेरस वर्ग में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टूल की कोल्ड हार्डनेस का अर्थ होता है। ऑप्शन है ठंडी हालत में मटेरियल कठोर होता है, नॉर्मल तापमान पर टूल मटेरियल की हार्डनेस, यह काटने की क्षमता है और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नॉर्मल तापमान पर टूल मटेरियल की हार्डनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटेरियल की हार्डनेस अधिक बढ़ाई जाए तो उसमें खालिस्तान बढ़ जाती है। ऑप्शन है टफनेस, भंगुरता, तन्यता और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भंगुरता, अर्थात जब मटेरियल की जब जब हार्डनेस बढ़ाई जाती है तो उसमें भंगुरता यानी ब्रिटलनेस बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटेरियल की रेड हार्डनेस का अर्थ है। ऑप्शन है लाल गर्म धातु की कठोर कठोरता, उच्च तापमान पर भी टूल कार्य करता है और कोल्ड हार्डनेस बनाए रखता है, भंगुरता और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उच्च तापमान पर भी टूल कार्य करता है और कोल्ड हार्डनेस बनाए रखता है, ये रेड हार्डनेस का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल के फेस पर एक झिरी कटी काटी जाती है उसे खालिस्तान कहते हैं। ऑप्शन है chip breaker, breaker, clamping slot, groove type chip breaker और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा groove type chip breaker. Next question है, माइल्ड स्टील की टर्निंग हेतु कटिंग स्पीड खालिस्तान रखी जाती है। ऑप्शन है पाँच से दस मिनट, पच्चीस से तीस मीटर प्रति मिनट, पैंतीस से पचास मीटर प्रति मिनट और पैंतीस से सत्तर मीटर प्रति मिनट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पैंतीस से पचास मीटर प्रति मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम टर्निंग के लिए कटिंग स्पीड खालिस्तान मीटर प्रति मिनट रखी जाती है। ऑप्शन है पच्चीस से चालीस, तीस से पैंतीस, पचास से सत्तर और सत्तर से सौ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सत्तर से सौ रखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टूल लाइफ का अर्थ है। ऑप्शन है टूल कितने समय प्रयोग हुआ है, एक बार ग्राइंड करने पर टूल जितनी देर चला, टूल की हार्डनेस और टूल की टफनेस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टूल एक बार ग्राइंड करने पर टूल जितनी देर चला वह टूल लाइफ का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि लेथ कटिंग टूल जॉब की धुरी से नीचे से हटो तो प्रभावित कोण पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये आपको बताना है। ऑप्शन है बढ़ेगा, घटेगा, बराबर रहेगा या कोई अंतर नहीं पड़ेगा और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है घटेगा, क्योंकि जब भी हम लेथ मशीन पर कटिंग टूल को बांधते हैं तो वह जॉब की दूरी से यदि हम नीचे सेट करते हैं उसे तो वो जो कोण होता है वह घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि लेथ कटिंग टूल जॉब की धुरी से ऊपर सेट हो तो प्रभावित रेख कोण, ऑप्शन है घट जाता है, कोई अंतर नहीं पड़ता है, बढ़ जाता है और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बढ़ जाता है। ऊपर बांधेंगे तो बढ़ जाएगा और धुरी से नीचे सेट करेंगे तो घट जाएगा रेख कोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल जॉब की धुरी से ऊपर सेट हो तो क्लियरेंस कोण, अब आपको यहाँ पर क्लियरेंस कोण बताना है। ऑप्शन है घट जाता है, बढ़ जाता है, कोई अंतर नहीं पड़ता है और उपरोक्त कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा घट जाता है। यदि जब भी हम लेथ मशीन पर टूल को बांधते हैं जॉब की धुरी से ऊपर तो क्लियरेंस घट जाता है। लास्ट क्वेश्चन है, लेथ कटिंग टूल जॉब की धुरी से नीचे से हटो तो क्लियरेंस कोण, ऑप्शन है कोई अंतर नहीं, घट जाता है, बढ़ जाता है और उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बढ़ जाता है, क्योंकि जब भी हम लेथ कटिंग जो टूल होता है वो जॉब की धुरी से नीचे सेट करते हैं तो क्लियरेंस कोण इसमें बढ़ जाता है। तो यहाँ पर हमारे टॉप फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।